Hello everyone, welcome to our YouTube channel Kanti's kids. Daily life में हम कुछ ऐसे शब्द का प्रयोग करते हैं जिनमें से कुछ शब्दों का अर्थ हमें पता नहीं होता। जैसे घड़ी देखते समय हम बोलते हैं ए एम पी एम,
लेकिन इसके फुल फॉर्म के लिए हम लोग थोड़े कंफ्यूज रहते हैं।
हमें इतना पता होता है कि ए एम का प्रयोग हम दोपहर से पहले के लिए करते हैं और पी एम का प्रयोग हम दोपहर के बाद के लिए करते हैं। लेकिन जब कोई ए एम और पी एम का फुल फॉर्म पूछ देता है तो हम थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं और हमें थोड़ी परेशानी भी होती है और हम कभी कभी हम नहीं भी बता पाते। आज इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि ए एम और पी एम का फुल फॉर्म क्या होता है।
आज हैं।
पहले जानते हैं ए एम। ए एम का कोई अंग्रेजी मतलब नहीं होता है, है यह एक लैटिन वर्ड है जिसका फुल फॉर्म होता है एंटी मेरिडियम। इसका हिंदी में अर्थ होता है दोपहर से पहले और इंग्लिश में बिफोर नून। ए एम का प्रयोग हम रात 12 बजे से सुबह ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक करते हैं और फिर पीएम हो जाता है, के 12 बजे से पीएम हो जाता है। पीएम पीएम भी एक लैटिन वर्ड है जिसका फुल फॉर्म होता है पोस्ट मेरिडियम, जिसे हिंदी में हम दोपहर के बाद और इंग्लिश में आफ्टरनून कहते हैं।
Okay, I hope A M और पी एम का कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा और बच्चों को ए एम और पी एम का फुल फॉर्म भी अच्छे से पता हो गया होगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you for watching.